तो मैंने फिल्म देखी आवर हाउस तो ये फिल्म कैसी है और क्या ये फिल्म आपको देखना में चाहिए या फिर नहीं तो यहां पर इस फिल्म की कहानी है इत्रन की जो कि एक मशीन पर काम कर रहा होता है एक मशीन बना रहा होता है लेकिन वो सक्सेस्फुल नहीं हो पा रह आखिर वो मशीन क्या काम करती है और आखिर इस मशीन को वो बनाने में क्यों लगा हुआ था और उसके बाद क्या होने वाला है और यह सब अगर आपको जानना है तो आपको यह फिल्म देखनी पड़ेगे जो कि मैं शायद आपको recommend करूंगा लेकिन कुछ चीज़ें हैं जिस काफी सारी बुराया भी है जिस वज़े से हो सकता है कि आप दो बार जरूर सोचोगे कि आपको यह फिल्म देखना भी चाहिए या पर नहीं क्योंकि यह फिल्म ही ऐसी है तो देखो जिस तरी कि मैंने आपको इस फिल्म की स्टूरी बताई है तो आप उससे आप समझ ही बनी हुई मुझे फिल्म देखने को मिली है खासकर साइफाई की जोनर में तो उसी वज़े से मुझे यह फिल्म काफी ज्यादा पसंद आए काफी ज्यादा मज़ेदार लगी और फिल्म कुस लेवल की भी है तो ऐसा मैं नहीं बोल सकता हूं कि फिल्म बेकार है या फिल्म पर हमको ऐसा कुछ खास देखने को तो मिलेगा नहीं फिर अचानक से ये फिल्म एक साइफाई के लेवल पर चली जाती है उसके कुछ वक्त के बाद ये फिल्म होरर की तरफ मुड़ जाती है यानि कि ये जो फिल्म है ना पहले सीधी साधी सी लगने लगती है फैमिल ड्रामा लगने लगती है फिर ये फिल्म देरे देरी दरे भी धर्म होती ही चली जाती है तो इस फिल्म को जिस तरीके से रेप्रेजेंट किया गया है जिस तरीके से फिल्म का स्क्रीन प्ले आगे बढ़ता है वो काफी ज submission Zusammen का है तो यह मुझे एक बहुत अच्छी बात लगी इस फिल्म की और इसके अलब अगर मैं बात करूं यहां पर इस फिल्म की जो सबसे बड़ी कमी की जिसके मैं बात कर रहा था कि फिल्म की बुराई क्या है तो यह जो फिल्म है ना भले यह डेड़ घंटी की फिल्म है लेकिन यह जो फिल्म है बीच-बीच में काफी जगों पर बहुती ज्यादा slow हो जाती है इतनी ज्यादा slow कि आप bored हो जाओगे आपको फिल्म देखने में मज़ा नहीं आएगा बोलोगे कि अब मज़ा नहीं आterrorist तो मतलब फिल्म का स्क्रिंप्ले मतलब कहीं कहीं पर थोड़ा ढ़ला है कहीं कहीं पर बहुत ही जादा स्लो है कहीं कहीं पर बहुत ही जादा बोरिंग भी है लेकिन अगर आप उसको थोड़ा से इग्नॉर करते जाओ और फिल्म को अपने लेवल पर जितना हो सके अगर आप पिंजोई करते जाओगे ना तो फिल्म के एंड तक आते यह फिल्म आपको गजब का इंटिटीन करेगी क्योंकि क्योंकि यह पर इस फिल्म में इतने सर्प्राइज़ें और इस फिल्म को स्टोरी के इसाब से उत्मा बढ़ियां तरीके से प्रेजेंट किया गया है ना कि फिल्म के एंड में आप यही बोलोगे कि फिल्म कमाल की थी और फिल्म को देखने में मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया तो जो मैंने फिल्म की कमी आपको बताए बस वही है वरना देखा जाए तो और अलगर मैं इस फिल्म की बात करो ना जिस तरीकी की फिल्म में योनिक स्टोरिवारी देखने के हुएसन मोल Yakhah Abuni को यह मत हुएन करें देखने का उसला को दो रहा lives ऐसला हुए मैं मानता हूं कि फिल्म जो है वा को कहीं कहीं पर बहुत ही जदा स्लो लग कहीं देखने में मज़ने हां चांब रहा हए दगाई कि उसका डामा है असा कि जिसको 10 कोब्वर्दिस्ती का वा है क्योंकि हमारे दिमाग में कुछ और चल रहा होता है क्योंकि हमारे एक्सपेक्टेशन्स रहते हैं कि मुवी में आपको यह देखने को मिलेगा यह फिर मुवी हमें यह दे सकती है तो वह आने में काफे जादा यह वक्त ले लेती है तो उसे वज़े से हो सकता है कि इस फिल्म फिल्म में देखना बहुत ज़्यादा पसंद है तो मैं यह फिल्म आपको रेकमेंड करता हूं आपको यह फिल्म जरूर देखना चाहिए एक must watch movie है जिसको देखकर आपको मज़ा जरूर आएगा एक यूनी किसम की फिल्म को देखना तो बनता ही बनता है और यह जो फिल्म है है तो इसके लिए मुझे माप करना क्योंकि कुछ दिख नहीं रहा होगा